तोस्तों आज मैं आपके लिए एक एसा नुस्खा लाया हूँ जो कब्स को जड़ से उखाड फेकेगा और जीवन में कब्स फिर से कभी नहीं होगी कब्स के लिए नुस्खा तयार करने के लिए आप अपनी रसोई में से जीरा, दालचीनी, इलायची और अद्रक का पाउडर ले लेना आपको एक चमच जीरा, एक चमच दालचीनी, एक चमच हिलाईची के दाने और दो चमच अधरक का पाउडर मिक्सी में डालतर पीस लेना है अब यह जो पाउडर बन जाएगा, इसकी आधा चमच आप रोजाना दिन में एक बार किसी भी टाइम हलके गरम पाने के साथ खालेना इस पाउडर में मौझूद सारी चीज़ें खाना पचाने के सिस्टम को तो ठीक करती ही हैं साथ ही साथ पेट को ठंडा भी रखती हैं और आतों में जमा मल को बाहर भी निकालती हैं इस तरह इस नुस्खे से आपको तिगुना फाइदा मिलेगा जिससे कब्ज रहने का कोई कारण नहीं बचेगा एक्क्युप्रेशन में कब्स के लिए कमर पर नीचे की तरफ के पूरे हिस्से को दबाते हैं आप हातों की मुठी बनाकर इस हिस्से को कमर के नीचे के एरिया पर रीड के एड़ी के जस्ट साइड में रखें Read KD के तरफ दबाना है, दबा करगना है, साथ तक गिना है और फिर छोड़ देना है एक जगे पर लगातार दस बार तक दबाना है, फिर इससे नीचे के पूरे एगिया में भी जगे जगे आपको दबाना है इन जगों पर दबाने पर दर्द भी मैसुस होगा, दर्द वाले पॉइंट्स खास स्वार पर दबाने हैं, ठीक इसी तरह दूसरी तरफ भी आपको दबाना है Read KD के नीचे का ये हिस्सा पूरे digestion सिस्टम को चलाने के लिए energy देता है जब इसमें रुकावर्ट है गड़बड़ी हो जाती है तो कब्स जरसी बिमारियां हो जाती है एक्योप्रेशर के नीचे को दबाते ही ये energy balance होना चालो हो जाती है जिससे कब्स में हातों आत फायदा हो जाता है पेट पुरन साफ हो जाता है पेट की गड़बड़ी कब्स गैस पुरन ठीक हो जाती है रुज़र न लगातार इन पॉइंट्स को दबाते रहने से हफते बर में कब्स की विमारी ठीक हो जाएगा